Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी के एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Xmart Study में। तो साथियों, इस क्लास में देखेंगे GK के 80 महत्वपूर्ण प्रश्न, शानदार क्वेश्चन GK के जो बार बार परीक्षाओं में आए हुए हैं। ठीक है, इन 80 क्वेश्चनों में से कितने आप सही कर सकते हो ये आप देखिए, एक टेस्ट की तरह आपको ये लगाना है इस क्लास को। ठीक है, तो आप चेक करिए कि आप 80 में से कितने क्वेश्चंस कर सकते हैं और फिर आप हमें कमेंट करके ये बताना। चलिए तो देखते हैं कौन कौन से वो क्वेश्चन है, शुरू करते हैं। साथियों बिल्कुल ही फास्ट करेंगे क्योंकि सारे क्वेश्चन वन लाइनर हैं। देखो पहला क्वेश्चन, पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? मन में आंसर सोचना क्या होगा। देखो पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है, तो चंद्रमा। चंद्रमा आपका उत्तर आ जाएगा। आगे देखिए, गांधी फिल्म में गांधी की भूमिका किसने निभाई थी? तो देखिए इस क्वेश्चन का उत्तर आएगा कैंग, देखो बेन किंग्सले ने। गांधी फिल्म में गांधी जी की भूमिका किसने निभाई थी? तो बेन किंग्सले। आगे देखिए, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? 5 सितंबर को। सभी साथी याद रखना, राधा कृष्णन जी के जन्मतिथि पर। आगे देखिए, जापान पर परमाणु बम कब गिराया गया था? तो साथियों राइट आंसर आएगा 1945 में। देखो पहला तो 6 अगस्त 1945 में गिराया गया था और दूसरा 9 अगस्त 1945 को। 6 अगस्त वाला हिरोशिमा में और 9 अगस्त वाला नागासाकी में, याद रखना अमेरिका ने। आगे देखिए, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? तो देखो करेक्ट आंसर आएगा सतलज नदी पर, पंजाब में। आगे देखिए, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो देखिए भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है। साथियों सारे क्वेश्चन बेसिक हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो धनराज पिल्ले किस खेल से संबंधित है? तो साथियों इस क्वेश्चन का करेक्ट आ जाएगा हॉकी से। आगे देखिए संयुक्त राष्ट्र, देखो संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ की सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य होते हैं? तो याद रखना 5 स्थायी सदस्य होते हैं। आगे देखिए, कौन सिंधु सभ्यता का स्थान अब पाकिस्तान में है? तो देखो कौन सी सिंधु सभ्यता का स्थान अब पाकिस्तान में है? तो साथियों हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो अगर रहता तो मोहनजोदाड़ो भी आपका आंसर आता। ठीक है, याद रखना सभी साथी। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चौथ नामक कर किसके द्वारा लिया जाता था? तो साथियों देखिए करेक्ट आएगा मराठों के द्वारा। आगे देखिए, भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? तो साथियों इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा विनोबा भावे के द्वारा। आगे देखिए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का किसने शुरू किया था? भारत में अंग्रेजी शिक्षा को किसने शुरू की थी? तो देखो करेक्ट आएगा लॉर्ड मेकाले ने। आगे देखिए, फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? तो साथियों इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा मिल्खा सिंह को। आगे देखिए, नींबू और संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो साथियों करेक्ट आंसर आएगा विटामिन सी। उदय शंकर किससे संबंधित है? तो साथियों उदय शंकर का संबंध है नृत्य से यानी डांस से। संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? तो साथियों संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था में सर्वोच्च स्थान पर क्या होता है? तो देखो करेक्ट आंसर आएगा जिला परिषद।
लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? तो साथियों लक्षद्वीप की राजधानी है कावरती और लक्षद्वीप एक केंद्र शासित प्रदेश है भारत का, याद रखना, अरब प्रायद्वीप में स्थित है वो। देखिए श्रीलंका की मुद्रा का नाम क्या है? तो साथियों श्रीलंका का मुद्रा है रुपया। आगे देखिए डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। आगे देखिए गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर आएगा साथियों न्यूटन ने। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? तो देखिए करेक्ट आंसर आएगा रविंद्रनाथ टैगोर जी। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय 1913 में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था गीतांजलि के लिए। किस वर्ष? 1913 में, याद रखना। आगे देखिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किससे संबंधित है? तो साथियों द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया जाता है? तो श्रेष्ठ गुरु यानी प्रशिक्षक को, खेल प्रशिक्षक जो कोच होते हैं उन कोचों को। आगे देखिए खजुराहो ये कहाँ स्थित है? तो साथियों खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है। आगे देखिए राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी कहाँ स्थित है? तो देखो करेक्ट आएगा देहरादून में। आगे देखिए रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो साथियों करेक्ट आंसर आएगा स्वामी विवेकानंद जी ने। आगे देखिए भारतीय मानक समय आधारित है किस पर? तो याद रखना साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर। आगे देखो कौन सा देश नाथुला दर्रा के पार स्थित है? कौन सा देश है जो नाथुला दर्रा के पार स्थित है? तो याद आपको रखना है चीन। और साथियों ये नाथुला दर्रा कहाँ है? तो सिक्किम में, याद रखना सिक्किम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी के नजदीक वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? तो देखो करेक्ट आएगा क्षोभमंडल। भारतीय सेना में विजयंत नाम है किसका? तो साथियों भारतीय सेना में ये विजयंत किसका नाम है? तो एक टैंक का, याद रखना एक टैंक का नाम है ये विजयंत। चीनी यात्री फैयान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो याद रखना चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के। आगे देखो प्रख्यात सिने कलाकार पृथ्वीराज कपूर और राज कपूर में संबंध क्या था? तो साथियों पृथ्वीराज कपूर और राज कपूर में आपस में संबंध था बाप बेटे का। आगे देखिए भारत का कौन सा राज्य चाय उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो साथियों करेक्ट आएगा असम। भारत में सबसे अधिक चाय का उत्पादन असम में ही होता है। आगे देखिए भारत के किस राज्य में दार्जिलिंग स्थित है? तो साथियों दार्जिलिंग जो कि एक टूरिस्ट स्पॉट है वो आपका वेस्ट बंगाल में है। आगे देखिए तेलुगु किस राज्य की राजभाषा है? तो साथियों करेक्ट आएगा आंध्र प्रदेश का। आगे देखिए हॉकी में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो साथियों याद रखना ग्यारह। हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल इन सभी में ग्यारह खिलाड़ी होता है, याद रखना। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो देखो बांग्लादेश की मुद्रा का नाम है टका। आगे देखिए नील नदी के किनारे कौन सी सभ्यता का विकास हुआ है? तो साथियों याद रखना मिस्र की सभ्यता। किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था? तो साथियों करेक्ट आंसर आएगा बोधगया में। आगे देखिए प्रसिद्ध नाटक शकुंतला किसने लिखी थी? तो साथियों प्रसिद्ध नाटक शकुंतला के लेखक कौन है? तो महाकवि कालिदास जी, याद रखना। ज्वार सबसे ऊंचा कब होता है? तो याद रखना जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक ही रेखा में होता है। आगे देखिए खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? तो साथियों खैबर दर्रा वर्तमान में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में स्थित है, याद रखना। आगे देखो राष्ट्रीय राजमार्ग यानी नेशनल हाईवे जोड़ते हैं किसको? तो याद रखिए व्यापार केंद्रों और राज्य की राजधानियों को, ठीक है, याद रखना। कौन सा शहर अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? तो साथियों देखो यहाँ करेक्ट आंसर आ जाएगा नासिक। आगे देखिए कोयना बांध कहाँ स्थित है? तो साथियों कोयना बांध महाराष्ट्र में स्थित है। आगे देखिए सार्स का पूर्ण रूप क्या है? तो साथियों देखो सार्स का पूर्ण रूप है South Asian Association for Regional Cooperation. याद रखिए सार्स का फुल फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में जरूर पूछा जाता है, तो याद रखना South Asian Association for Regional Cooperation. आगे देखिए स्वेज नहर के खुलने से किन दो महाद्वीपों के बीच का मार्ग छोटा हो गया है? तो याद रखना यूरोप से एशिया और पूर्वी अफ्रीका का। आगे देखिए प्रथम विश्व युद्ध कब लड़ा गया था? तो साथियों इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा 1914 से 1918 के बीच में। आगे देखिए भारत का महान ज्येष्ठ व्यक्ति यानी grand old man of India के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो याद रखना दादा भाई नौरोजी। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो साथियों इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा मार्च 1930 से लेकर अप्रैल छः अप्रैल 1930 तक चला था। आगे देखिए किस प्रधानमंत्री ने समाजवाद की विचारधारा को आगे बढ़ाया था? करेक्ट आएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। आगे देखिए भारत के अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से लगे समुद्र तट की लंबाई कितनी है? तो देखो करेक्ट आंसर आएगा इकसठ सौ किलोमीटर। आगे देखिए कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? तो साथियों जरूर याद रखना महाबलेश्वर के समीप। पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम सकती है? तो साथियों याद रखना पंद्रह डिग्री, क्योंकि एक डिग्री चार मिनट में घूमती है। तो साथियों पंद्रह डिग्री को घूमने में कितना टाइम लगेगा? तो बिल्कुल साठ मिनट यानी एक घंटे का। आगे देखिए चंद्र ग्रहण होता है जब क्या होता है? तो देखो चंद्र ग्रहण पृथ्वी जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है तो साथियों चंद्र ग्रहण होता है। आगे देखिए ब्रिटिश शासन द्वारा किन शासक शासनों देखो ब्रिटेन शासन के द्वारा किस स्थानों के बीच प्रथम रेलवे लाइन शुरू की गई थी? तो याद रखना मुंबई से थाने के बीच, ठीक है, जो चौंतीस किलोमीटर तक चली थी साथियों, याद रखना सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में। आगे देखिए भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो साथियों भारत का राष्ट्रीय पशु है बाघ। आगे देखिए भारतीय वायुसेना में कमा देखो कमीशन अधिकारी का सबसे छोटा पद क्या होता है? भारतीय वायुसेना में कमीशन अधिकारी का सबसे छोटा पद होता है साथियों पायलट ऑफिसर। आगे देखिए युद्ध में साहस और पराक्रम के प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला भारत का सर्वोच्च सैनिक अलंकार कौन सा है? तो याद आपको रखना है परमवीर चक्र। साथियों परमवीर चक्र आपका करेक्ट आ गया। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो याद रखना है एशिया। आगे देखिए ऋतुएं किन कारणों से होती है? तो याद रखना सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिक्रमण से। आगे देखिए पृथ्वी की सतह से सबसे दूर वायुमंडलीय परत किस नाम से जाना जाता है? तो साथियों याद रखना बहिर्मंडल के नाम से। देखो अल्लाह राखा किस वाद्य यंत्र के लिए मशहूर थे? तो अल्लाह राखा किस वाद्य यंत्र के लिए मशहूर थे? तो साथियों तबला वादक थे, याद रखना। देखो राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो साथियों याद रखना उपराष्ट्रपति। देखो किस गुफा में त्रिमूर्ति यानी ब्रह्मा विष्णु महेश के मुख्य मंडल की मूर्ति स्थित है? तो याद रखना सभी साथी एलिफेंटा गुफा में। आगे देखिए, महाराष्ट्र में सर्वाधिक पाई जाने वाली उपलब्ध मिट्टी का प्रकार कौन सा है? तो साथियों महाराष्ट्र में सबसे अधिक काली मिट्टी पाई जाती है, ब्लैक सॉइल, जिसको रेगुड़ के नाम से भी जाना जाता है। जम्मू और कश्मीर का रेल पथ किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? तो साथियों जम्मू और कश्मीर का रेल पथ किस रेल जोन के अंतर्गत आता है? तो उत्तरी रेलवे के अंतर्गत। भारत के किस राज्य में कन्नड़ भाषा बोली जाती है? तो साथियों याद रखना कर्नाटका में। संघ शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी कौन सी है? तो याद रखना साथियों पोर्ट ब्लेयर। आगे देखिए, विश्वविख्यात महाकाव्य महाभारत के रचयिता कौन है? तो साथियों याद रखना वेद व्यास। गीतांजलि के कवि कवि कौन है? तो साथियों गीतांजलि के कवि है रविंद्रनाथ टैगोर जी। इन्हीं के लिए इनको 1913 में नोबेल पुरस्कार मिला था, याद रखना। आगे देखिए, किन दो स्थानों के बीच हिमसागर एक्सप्रेस चलती है? तो देखो करेक्ट आंसर आएगा जम्मू से कन्याकुमारी के बीच में। आगे देखिए, जनरल किस सेना का एक अधिकारी पद है? तो याद रखना भा, भारतीय थल सेना का, याद रखना इंडियन आर्मी का। आगे देखिए, भारत के किस राज्य में पवित्र तीर्थ स्थल अमरनाथ स्थित है? तो साथियों अमरनाथ जम्मू कश्मीर में स्थित है। आगे देखो, विख्यात पर्यटन स्थल गुलमर्ग भारत के किस क्षेत्र में स्थित है? तो देखो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा कश्मीर में। आगे देखिए, किस देश को उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है? तो साथियों याद रखना जापान को। आगे देखिए, कौन सा शहर मध्य प्रदेश की राजधानी है? तो साथियों करेक्ट आंसर आएगा भोपाल। आगे देखिए, किस राज्य में मलयालम भाषा बोली जाती है? तो देखो करेक्ट आंसर आएगा केरल में। आगे देखिए, चंडीगढ़ का रॉक गार्डन शैल उद्यान किसने बनाया था? तो याद रखना नेकचंद ने। अंतिम क्वेश्चन ये रहा साथियों, जम्मू किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो याद रखना सभी साथी तवी नदी के किनारे पर स्थित है जम्मू। तो साथियों ये 80 क्वेश्चन थे जो ज़्यादा से ज़्यादा 11 मिनट में आपको ख़त्म करा दिए हैं। 11 मिनट में 80 question super fast speed test एक रिवीजन के तौर पे आपको कराए हैं, जिससे आपकी जो क्वेश्चन है वो आप भूलो नहीं, हमेशा आपके माइंड में बने रहे। तो ये क्लास कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके बता दो, ठीक है। और सभी साथी क्लास को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। साथियों इसी तरह के शॉर्ट वीडियोस आपको अब डेली मिलेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आप लोग सभी लाइक शेयर कर देना। ये क्लास कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।